नमस्कार, आज अपन बात करेंगे रादिका गुपता, आज कल इनके बारे में न्यूज पेपर में काफी न्यूज आ रही है, आखिर इनके बारे में न्यूज में क्यों चल रहा है, रादिका गुपता, कौन है या रादिका गुपता, रादिका गुपता महाज 33 साल की उम्र में एडलवाइज MF कमपनी की CEO बनी है अब आप कहोगा सर CEO तो सब बनते हैं इनमें ऐसा क्या विशेश है जो यह CEO बनी CEO तो बनते हैं फिर दूसरों के तो न्यूज एक बार में नहीं आती है इनकी न्यूज पेपर में क्यों आ लिए बिलकुल राइट बात बिलकुल पॉइंट की बात रादिका गुपता उन लड़कियों में अधिका गुपता में बच्वन से इनकी घर्दन थोड़ी टेडी है और आखों में इनका भेंगापन है बच्वन में लोग्चकूल मजाक उड़ाते थे इनके फ्रेंड दोस्त रिलेट्योंस सारे इनकी खूब एक जोग बनाते थे इनका, इनकी मजाक उड़ाते थे रादिका कुप्ता सक्सेंस स्टोरी देखिया मनी कंट्रोल की एक रिपोर्ट के अनुसार खुद सिर्फ रादिका कुप्ता ने हुमन और बोंबे को बताया कि कैसे उनके जिन्द की एक संकर्स परी रही और लोगों के ताने जेल कर आज वो इस मुकाम पर पहुची है हर इंसान के जिवन मुस्किले आती है बहुत से लोग क्या करते हैं अरे यार मेरा तो सरीर ऐसा है वरना तो मैं यह कर लेता बहुत से लोग अपनी फिजिकल वीक्नेस को किसमत मान लेते हैं बगवान में मुझे तो ऐसा ही दिया है मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ लेकिन कुछ लोग अपनी फिजिकल वीक्नेस को बले उनके अंदर फिजिकल वीक्नेस है लेकिन वो अंदर से मेंटली स्ट्रोंग होकर दुनिया को बताते हैं कि अगर आप में कुछ करने का जज़बा है ना तो आप की फिजिकल वीक्नेस कहीं भी आड़े नहीं आईए और वो ही एक्जामपल देती है रादिका गुप्ता देखिया रादिका के गर्दन में गर्दन टेड़ी और आँखों में बेंगा बने थोड़ी से उनकी गर्दन टेड़ी लेती है और आँखों में थोड़ा बेंगा पने लेता है रादिका गुप्ता के फादर एक राज नई थे उनकी जोब अलग-अलग विदेसों रही कभी इसराइल, पाकिस्तान, नाइजिरिया अलग-अलग जगे रही और अलग-अलग जगे रादिका की इस्टेडी चली उनकी माँ एक अच्छी सेक्षित लेडी है और जहां जिस स्कूल में रादिका गुप्ता पढ़ती थी उसी स्कूल में उसकी माँ भी टीचर थी तो लोग रादिका की तुल्ला उसकी माँ से करते उसकी माँ रादिका की माँ एक तेजस्वी महीला थी रादिका को अंदर यह दर गुठन होता उनके फ्रेंज उनके बार-बार मजाग उड़ाते हैं उनकी टेडी गर्दन के कारण उनकी आँखों में भेंगा बन होने के कारण जब रादिका कुपता पड़ी हूँ तो सेवन टाइम सेवन बार उनके किसी कंपनी में अलग अलग कंपनी में जो इंटर्यू फाइट किया सेवन बार रिजेक्ट हुई और 22 के उम्र में सुसाइट करने का प्यास किया उनको लगा कि यारे मेरा सरीर ऐसा है मेरी हेल्थ वीक्नेस है लोग मेरे को मजाक उड़ाते हैं जहां मैं किसी कंपनी में इंटर्यू के लिए जाती हूँ वहां पर भी मुझे कर दिया जाता है इस दुन्या मेरे जिन्दगी को कई माहथ तो नहीं हैं को वह सुसाइट करने का प्रयास करती है 22 की एज में पिर कहती है रादिका गुपता की कोई एक दोस्त आता है उनको उस आत्मत्या करने से बचाता है फिर रादिका गुपता को मनुझिक्ष्चि प फिर वापिस किसी company में interview के लिए चाती है चूचिए उसको पता था के मुझे जौब करने और कुछ alkal करके दिखना है इस तुनिया को इस कारण से राधिका गुपता चर्चित हैं कि इतना फिजिकल वीकनेस होने के बाद में इतने लोगों के ताने जेलने के बाद में आज राधिका गुपता एडलवाइस एमेफ कंपनी की CEO बनी है और दुन्या में एक मुकां बनाते हैं सारे रिली विकनेस के साथ में आज राधिका गुपता पूरी दुन्या को कहती है जब कोई लोग उसकी पीट पिछे सामने भी बात करते हैं तो वह कहती है हाँ मेरे में खाश्यत है मेरी गर्दन में टेड़ा पन है मेरी आखों में बेंगा पन है आपके पास क्या है वो खुले हम केती है क्योंकि उसने आपने आपको accept किया कि जो जैसी हूँ मैं वैसी हूँ और उसे की दंग पर आज रादीका गुपता लोगों के लिए प्रेना का स्रोत बनी है जो लोग फिजिकल विक्नेस को एक किस्मत मान कर उसके बड़ों से बेड़ जाते हैं ना उनको अगर प्रेना चाहिए तो रादीका गुपता से सीखना चाहिए कि कैसे उसने फिजिकल विक्नेस के साथ मैं आज एक टोप कमपड़ी की सीएओ बली इसी का साथ आज यहीं मेरा वीडियो पसंद आये तो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें ऐसे नोलेजबल वीडियो और मॉटिवेस्टनल वीडियो मैं आपके लिए हमेसा लाता आप